है लो दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे खैरियस से होंगे दोस्तों मेरे चैनल रूरल बिलेली लाइफ में आपका स्वागत है आज मैं आपको खेत खलियानों के साथ साथ अपना बागीचा दिखाने चल रहा हूं मेरा आम का बागीचा बहुत पाइदे मंद चीज होती है और खास करके जो डाइबिटीज की पेसेंट होते हैं उनके लिए बहुत ज्यादा फाइदे मंद चीज होती है आप देख पा रहे होंगे एक गूलर आपने गूदर का नाम जरूर सुना होगा एक पेड़ आपको देख लीजी एक गूलर का पे मैं आपको दिखाता हूँ अपना आम का बागीचा आम के बागीचे में हमारे आम के बागीचे वाले खेत में मसूर की खेती हुई है मसूर बोई गई है और उसमें सरसों बोई गई है तो आपको दिख रहा होगा सबसे पहले आप देख लीजी यह है जामुन का पेड़ ज अभी मैं दिखाता हूँ आपको थोला पास चलके देखिए एक पेड़ यह यह भी दसेरी है और यह पीड़ मैंने लगाया हुआ है यह थाला भी बनाया भी छोटा पेड़ है यह और मैंने अपने हाथ से लगाया हुआ है और उधर जो आपको पेड़ दिख रहे हैं यह सब म एक मूर्गी फारम बना हुआ है अगर किसी दिन मौका मिला तो आपको मैं मूर्गी फारम भी दिखाऊंगा तो दोस्तों रूरल बिलेज़ लाइफ में मैं अपना ग्रामीड जीवन दिखाने के कोशिद करता हूं अपना खेत खलियान बागीचा दिखाने को कोशिद करता बास है इसलिए घर नहीं दिख पा रहा होगा आपको तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे यह पूरा खेत खलियान है और यह है मेरा छोटा सा आम का बागीचा और जब इसमें फल आ जाते हैं तो हमारे खाने भर के लिए बहुत परियाब तो होता है फल इसमें हम लोग पेड मैने लगाया हुआ और मेरे जो चोटे-चोटे बड़े-बड़े पेड़ा है यह पेरे पापा लगाये हुए थे और उधर जो तीन पेड दिख रहे हैं आपको बड़े-बड़े ओं मेरे दादा जी लगाये हुए थे तो दोस्तों देख पा रहे होंगे आप इसमें चोटा-मोटा बागीचा को तैयार करते हैं फल के लिए साग सब्जी के लिए दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लग रहा है आप हमें कमेंड करके जरूर बताइए हम अपना गरामीड जीवन दिखाने के कोशित करते हैं रूरल पिलेज लाइफ दोस्तों अभी मैंने आपको दिखाया आम का बागीचा कैसा लगा आपको कमेंड करके जरूर बताएं तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद सजासुस्त रहें मस्त रहें और बेस्त करें